हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel my target by maurya sir पे। इस Channel पे board exams, IIT JEE, NEET, AIIMS के Hindi Medium से छात्रों की तैयारी कराई जाती है। इस Channel पर मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIO और इंग्लिश के Subjects की तैयारी कराई जाती है। इस Channel पर उपयुक्त सब्जेक्ट के Handwritten Notes और वीडियो Lecture मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे अध्याय 4 का विविध प्रश्नावली, और इसमें जैसा कि हमने 8 तक प्रश्न कर रखा था, तो आज के इस वीडियो Lecture में क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे विविध प्रश्नावली का। और जैसा कि चैप्टर हमारा लिखा ही है Determinant या सारणिक, ठीक। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 करते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि इस Determinant का मान ज्ञात कीजिए, ठीक। तो सबसे पहले जो दिया होता है उसे हम लोग लिख लेते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे कि चूंकि दिया हुआ है तो ये जो Determinant है वो हमने लिख डाला। उसके बाद अब देखिए कि ये सी वन है, पहले कॉलम को हम लोग सी वन से सूचित करते हैं, दूसरे कॉलम को सी टू से, तीसरे कॉलम को सी थ्री से, ठीक। तो हमने लिखा कि सी वन पर, इस पे पहले कॉलम पर दूसरा कॉलम और तीसरा कॉलम दोनों जोड़ने पर, ठीक। तो इसको किस प्रकार लिखेंगे, तो इसको इस प्रकार लिखेंगे कुछ। सी वन पर हम लोग काम करेंगे, ठीक, पहले कॉलम पर, और C one plus C two plus C three का प्रयोग करने पर तो सबके सब क्या हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कि यक्स है, ये वाई भी इसमें जुटेगा तो यक्स प्लस वाई, और यहाँ पर भी यक्स प्लस वाई है तो क्या हो जाएगा two x plus two y, so इस प्रकार हो जाएगा। उसी प्रकार इसमें ये वाला और ये वाला जोड़ने पर क्या मिलेगा, two x plus two y. इसमें फिर ये वाला और ये वाला जोड़ेंगे तो फिर वही मिलेगा two x plus two y. और बाकी देखिए सी वन पे जब काम हो रहा है ना, तो बाकी जो भी है हमारा वो उसी तरह उतर जाएगा, यानी सी टू भी और सी थ्री भी, तो उसी तरह उतर गया। उसके बाद अब क्या करेंगे कि हम लोग लिखेंगे कि सी वन से, सी वन मीन्स पहला कॉलम से two, two x plus two y common करने पे, तो two x plus two y को क्या लिख सकते हैं हम, two into x plus y, okay. तो चलिए हम लोग कॉमन कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिख, या हम इस तरह लिख दिए हैं, ठीक। अब इसे हम लोग क्या करेंगे, कॉमन कर लेंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे कि सी वन से two into x plus y common करने पर, ओके। तो हमने कॉमन कर लिया, बचा यहाँ पे वन वन वन, और ये उसी तरह उतर जाएगा, ठीक। अब ध्यान दीजिएगा कि अब हम लोग क्या करते हैं कि इस सारणी के ये पहले कॉलम को इसमें का पर एक आध दो को भाग क्या करते हैं, जीरो करने का कोशिश करते हैं। तो ये जीरो हो भी जाएगा, क्यों? क्योंकि अगर मैं आर वन में से R one minus R two कर दूं और आर टू में से, यानी पहले पंक्ति में से, यानी इस एक में से ये एक घटा दिया जाए तो जीरो हो जाएगा। फिर इस एक में से ये वाला एक घटा दिया जाएगा तो ये भी पार्ट जीरो हो जाएगा। सो हम यहाँ पे लिखेंगे कि आर वन पे काम करेंगे, R one minus R two तथा आर टू पर R two minus R three का प्रयोग करने पर।
तो यहाँ पर क्या हुआ कि इस वन में से ये वाला वन घटाया तो यहाँ पे मिला जीरो। उसके बाद ये y में से x प्लस वाई जब घटाएंगे तो y से y तो कट जाएगा, बचेगा ये माइनस का x हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिखा माइनस का x। उसी प्रकार x प्लस वाई में से x घटाएंगे केवल तो ये और ये कट जाएगा, बचेगा यहाँ पे y, तो यहाँ पे y है। उसी प्रकार वन में से ये वन घटाया जाएगा तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे जीरो लिख दिया हमने। फिर x प्लस वाई में से x घटा देंगे तो x और x कट जाएगा, y बचेगा केवल, है ना। उसके बाद फिर इस x में से y घटाएंगे तो x माइनस वाई हो जाएगा, और आर थ्री जो है, आर थ्री पे कोई काम नहीं किया जा रहा है, आर थ्री उसी तरह उतर जाएगा। तो ये हमने लिख दिया। तो आइए अब इसको क्या करते हैं कि इसको अब हम लोग एक्सपेंड करेंगे, ठीक, सी वन के अनुदिश। तो यहाँ पे अब लिखेंगे, ये हमने उतार दिया है। फिर यहाँ पर तो हमने लिखा कि सी वन के अनुदिश यानी कि पहले कॉलम के अनुदिश हम इसका एक्सपेंड करेंगे, यानी कि प्रसार करेंगे, विस्तार। तो आइए ये वाला हमने उसी तरह उतार लिया है। उसके बाद ये जीरो लिया हमने, तो जीरो लीजिएगा तो कोई भी संख्या से गुणा कीजिएगा तो जीरो ही हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने जीरो फिर माइनस ये वाला जीरो लिया तो यहाँ पे जीरो आ गया। उसके बाद फिर ये भी जीरो लेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब हम लोग लेंगे प्लस वन, तो प्लस वन प्लस वन लिया हमने तो ये वाला और ये वाला छोड़ देंगे, बचेगा minus x y y x minus y. तो यहाँ पे हमने लिख लिया। अब देखिए कि ये वाला तो जीरो वाला जो पार्ट है हमारा ये तो खत्म हो जाएगा कहानी, ये वाला हमने लिख लिया, फिर ये जीरो खत्म, वन का इसमें गुणा कर देंगे तो उतना ही हो जाएगा। तो अब देखिए कि माइनस एक्स का इस एक्स माइनस वाई में करेंगे तो माइनस एक्स का प्लस एक्स में करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर, क्या यहाँ पे लिख ले रहे हैं minus x into x minus y, फिर माइनस वाई में वाई का करेंगे तो वाई स्क्वायर हो जाएगा। फिर उसके बाद ये वाला हमने लिख लिया। उसके बाद माइनस एक्स का इस एक्स में करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर, फिर माइनस एक्स का इस माइनस वाई में करेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एक्स वाई, उसके बाद ये वाई स्क्वायर है। अब आगे देखते हैं तो इसको अब हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसमें से माइनस कॉमन कर लेते हैं। तो जब माइनस कॉमन करेंगे ना तो यहाँ पे आ जाएगा, मैंने माइनस यहाँ पर रख दिया है। उसके बाद अब देखिए कि ये प्लस में हो जाएगा, ये भी प्लस में हो जाएगा, ये माइनस में, सो यहाँ पे हमने लिख डाला है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि चूंकि हम लोग क्या जानते हैं कि A cube plus B cube बराबर A plus B into A square plus B square minus A B होता है, ठीक। तो इतने के जगह पे हम A cube plus B cube रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए कि ये वाला और ये वाला पार्ट एकदम हूबहूब उसी पे काम कर रहा है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया माइनस टू ले लिया हमने, और इतने के जगह पे क्या लिखा है x cube plus y cube, और यही तो हमें आंसर लाना था, मतलब कि दिया है आंसर, तो इतना ही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं आप। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन है और इसका भी हम लोगों को मान निकालना है, ठीक। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कि सबसे पहले लिख लेंगे कि चूंकि दिया है डिटर्मिनेंट, ये हमने लिख लिया।
अब ध्यान दीजिए कि अब इसमें क्या करना है, तो वही वाला कहानी है, R one minus R two, यानी कि दो को पार्ट को जीरो कर दीजिए किसी कॉलम का, तो ये देखिए यही कॉलम है जो आसानी पूर्वक हो जाएगा, ठीक। तो इसमें दो को अवयवों को जीरो कर देते हैं और उसके बाद एक्सपेंड कर देंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, हमने लिख दिया यहाँ पर कि आर वन पर, यानी आर वन पर काम करेंगे पहले पंक्ति पर R one minus R two, यानी कि पहले पंक्ति में से दूसरा पंक्ति घटाने पर, तथा दूसरे पंक्ति पर काम करेंगे और दूसरे पंक्ति में से तीसरा पंक्ति घटाएंगे, यानी R two minus R three, ठीक। तो यहाँ पर देखिए कि वन में से, यानी ये पहला पंक्ति हो गया, इसमें से ये वाला घटाएंगे तो जीरो बचेगा यहाँ पर, तो हमने लिखा जीरो। फिर यक्स में से यक्स प्लस वाई घटाएंगे तो माइनस वाई, फिर वाई में से वाई घटाएंगे तो क्या बचेगा जीरो। उसके बाद फिर अब are to में से आर थ्री को घटाना है, यानी वन में से वन घटाएंगे तो यहाँ पे मिलेगा जीरो। फिर उसके बाद यक्स प्लस वाई में से हमें घटाना है वाई, तो हमने यहाँ पे यक्स प्लस वाई में से यक्स घटाना है तो घटाएंगे तो कितना बचेगा, वाई बच जाएगा। उसके बाद फिर वाई में से यक्स प्लस वाई घटाएंगे तो क्या बचेगा, माइनस का यक्स। उसके बाद ये जो आर थ्री है उसी तरह उतर जाएगा। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे कि सी वन के सी वन के सापेक्ष विस्तार करने पर, सी वन के सापेक्ष विस्तार कर देंगे तो पहले कॉलम के अनुसार, यानी कि इसी में जीरो की संख्या अधिक है, आपका मर्जी कर रहा है तो इधर से यानी आर वन के अनुदिश भी तोड़ सकते हैं, है ना। तो हमने लिया जीरो, जीरो लिया तो कोई भी संख्या लेंगे, कोई भी हम लोग रो या कॉलम ले लेते हैं कोई भी चीज, तो उसमें गुणा करेंगे तो जीरो ही हो जाएगा। तो हमने लिखा जीरो, फिर माइनस ये वाला जीरो, तो ये वाला फिर प्लस वन, तो प्लस वन हमने ले लिया। जब ये लेंगे तो ये और ये छोड़ देंगे, minus y zero y minus x, ये हमने ले लिया। उसके बाद अब देखिए कि माइनस यक्स का इस माइनस वाई में होगा तो minus minus plus x y हो जाएगा, तो एक्स वाई, फिर माइनस वाई का जीरो में होगा तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे हमने जीरो लिख दिया। अब उसके बाद देखिए ये जीरो और जीरो खत्म कहानी, वन का एक्स वाई में गुणा हो जाएगा तो एक्स वाई, और यही क्या हमारा आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हम लोग स्टेटमेंट पढ़ते हैं और उसको हल करेंगे। सो यहाँ पर देखिए कि क्या कहा है निर्देश में, बोल रहा है निर्देश दिया इसमें कि प्रश्न संख्या ग्यारह से पंद्रह सारणिकों के गुणधर्मों का प्रयोग करके निम्नलिखित प्रश्नों को सिद्ध कीजिए। तो सबसे पहला हमारा दे दिया यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन नंबर ग्यारह दे दिया है, कितना बराबर आप सिद्ध कीजिए, beta minus gamma into gamma minus alpha into alpha minus beta into alpha plus beta plus gamma. Okay, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लेंगे एल एच एस, क्या लेंगे एल एच एस, तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि एल एच एस ये वाला उसी तरह उतार देंगे। अब देखिए कि यहाँ पे क्या किया जाएगा, थोड़ा सा ध्यान देना आपको कि यहाँ पर क्या करना है हमें, कि यहाँ पे देखिए बीटा प्लस गामा है, अगर मैं इस अल्फा को यहाँ पे जोड़ दे रहा हूँ, ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे देखिए alpha plus beta plus gamma लाना है, ठीक, तो वही हमने दिमाग लगाया थोड़ा सा। तो यहाँ पे बीटा प्लस गामा है तो ये अल्फा को जोड़ दे रहे तो alpha plus beta plus gamma हो जा रहा है। अब उसके बाद देखिएगा कि ये गामा प्लस अल्फा है, यहाँ पे बीटा का कमी है और बीटा यहाँ पे है, तो इस बीटा को यहाँ पे जोड़ देंगे तो alpha plus beta plus gamma हो जाएगा। उसके बाद इस गामा को यहाँ पे जोड़िएगा तो वही आएगा। सो हमारा कहने का मतलब है कि ये सी थ्री है हमारा, सी थ्री पर से सी थ्री पे हम सी वन को जोड़ देंगे, ठीक। तो यहाँ पे हमने लिख दिया। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या करेंगे कि सी थ्री पे यानी तीसरे कॉलम पर हम पहला कॉलम जोड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे C three plus C one, यानी पहला कॉलम प्लस तीसरा कॉलम, ठीक। तो यहाँ पे हम किस पे काम कर रहे हैं, सी थ्री पे। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि सी थ्री पे काम करेंगे, C three plus C one का प्रयोग करने पर। अब देखिए तो कुछ इस प्रकार मिल जाएगा हमारा, ओके। अल्फा अल्फा स्क्वायर हो जाएगा, ये तो उसी तरह उतर जाना है, ये वाला और ये वाला दोनों कॉलम उतर जाएगा। तीसरे कॉलम में हम खाली परिवर्तन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं कि इसको इसमें जोड़ दिया, तो ये कुछ इस प्रकार हो जाएगा। तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे कि सी थ्री से सी थ्री से alpha plus beta plus gamma common करने पर। तो चलिए हम लोग कॉमन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने लिख दिया है कि सी थ्री से alpha plus beta plus gamma को कॉमन करने पर, तो ये हमने कॉमन कर लिया, यहाँ पे सब जीरो वन बच जाएगा और बाकी ये सब तो उसी तरह उतर जाएगा। अब देखिए कि चूंकि हमें सिद्ध क्या करना है, तो लिखा हुआ है उसमें कि दिखा दे रहे हैं हम अभी आपको। तो यहाँ पर देखिए कि बीटा माइनस गामा, फिर gamma minus alpha into alpha minus beta into ये वाला। तो अब ध्यान दीजिए कि अल्फा माइनस बीटा का है, तो यानी कि कहीं ना कहीं इस अल्फा में से ये वाला बीटा घटाना है। दूसरा नंबर देखिए बीटा माइनस गामा का है, यानी कि इस बीटा में से गामा को घटाना है। तो यानी कि आर वन पे हम लोग काम करेंगे तो R one minus R two करना पड़ेगा और are to पर क्या करेंगे, R two minus R three. तो आइए इस चीज को हम लोग इस पे अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिख दिया है, ठीक। अब आर वन पे काम करेंगे तो R one minus R two तथा are to पर काम करेंगे R two minus R three का प्रयोग करने पर। तो यहाँ पर देखिए कि क्या हो जाएगा, ये वाला तो हमने उसी तरह लिख दिया। उसके बाद देखिए कि अल्फा में से बीटा घटाएंगे तो अल्फा माइनस बीटा हो जाएगा, सो हमने यहाँ पे लिख दिया है। फिर alpha square minus beta square, जो कि यहाँ पे वन में से वन घटेगा तो जीरो हो गया। उसके बाद अब देखिए कि बीटा में से गामा घटा रहे हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे कि बीटा माइनस गामा, उसके बाद beta square minus gamma square, तो यहाँ पे हमने लिख दिया। उसके बाद वन में से वन घटाएंगे तो क्या बचेगा, जीरो। उसके बाद तीसरा जो है ना पंक्ति उसी तरह उतार देंगे, तो आपको दिखाई दे ही रहा है। अब क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे लिख देंगे कि आर वन से अल्फा माइनस बीटा कॉमन करने पर, ठीक। तो यहाँ पे तो alpha square plus minus beta square है, तो चूंकि आप लोग सूत्र क्या जानते हैं, यहाँ पे हम सूत्र बता दे रहे हैं।
ये तो आप जानते ही होंगे कि A square minus B square बराबर A plus B into A minus B होता है। तो यहाँ पे ये alpha square minus beta square है, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, alpha square minus beta square बराबर क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम लिख के दिखा दे रहे हैं अल्फा माइनस बीटा और इंटू अल्फा प्लस बीटा, ये लिख सकते हैं एकदम। तो आपका आंसर होगा यस श्योर। तो यहाँ से हम लोग इसके जगह पर अब देखिए कि alpha minus alpha square minus beta square में से हमने अल्फा माइनस बीटा निकाल लिया, तो क्या बचा हमारा, अल्फा प्लस बीटा बचा। सो यहाँ पर हम उसी तरह लिखेंगे कि अल्फा माइनस बीटा कॉमन कर लिए, तो यहाँ पे पूरा बढ़िया से अच्छी तरह से लिख दिया गया है कि आर वन से यानी पहले पंक्ति से अल्फा माइनस बीटा कॉमन करने पर तथा आर टू से यानी दूसरे पंक्ति से बीटा माइनस गामा कॉमन कर रहे हैं। ओके, सो यहाँ पर देखिए तो ये वाला तो हमने उसी तरह निकाल लिया, रख दिया यहाँ पर, और अल्फा माइनस बीटा पहले रो से हमने कॉमन किया तो यहाँ पर लिख दिया अल्फा माइनस बीटा, दूसरे रो से हमने बीटा माइनस गामा कॉमन किया तो बीटा माइनस गामा। उसके बाद यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर क्या बचेगा, वन बचेगा तो वन हमने लिख दिया। यहाँ पे क्या बचेगा, अल्फा प्लस बीटा। उसके बाद ये तो जीरो में, तो जीरो में किसी भी संख्या से गुणा कर दीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो जीरो गुणे alpha into alpha minus beta लिख सकते हैं। तो ये तो बेसिक नॉलेज है जो कि आपको समझ में आ रहा होगा। ये जीरो आ जाएगा यहाँ पर, ठीक। उसके बाद यहाँ बीटा माइनस गामा में से बीटा माइनस गामा ही कॉमन करना है, तो कॉमन करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, वन, तो यहाँ पे लिखा हमने one. Beta square minus gamma square में से बीटा माइनस गामा जब कॉमन करेंगे तो बीटा प्लस गामा बच जाएगा यहाँ पे जीरो। सो यहाँ पे लिख दिया है हमने। उसके बाद ये तीसरा जो रो है ना उसी तरह उतार देंगे। ओके, अब उसके बाद देखिए कि अब इसका हम लोग देखिए जीरो की संख्या किसमें है, तो ये तीसरे स्तंभ में हमारा है जीरो की संख्या अधिक, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कि सी थ्री के सापेक्ष, किसके सापेक्ष, सी थ्री के सापेक्ष विस्तार करने पर। तो सी थ्री के सापेक्ष करेंगे तो ये वाला यहाँ से लगाइए यहाँ तक उसी तरह उतार देंगे। ओके, अब उसके बाद देखिए ये जीरो लेंगे तो जीरो, फिर माइनस ये जीरो तो जीरो, फिर अब वन लेंगे। जब वन लेंगे ना तो इसको यानी कि ये जिस स्तंभ में है और जिस पंक्ति में उसे छोड़ देंगे, बचेगा हमारा वन अल्फा प्लस बीटा और ये वन बीटा प्लस गामा। अब देखिए कि क्या करेंगे हम लोग कि ये बीटा प्लस गामा का वन में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, बीटा प्लस गामा, फिर माइनस लगाते हैं, वन का इस अल्फा प्लस बीटा में गुणा करते हैं तो अल्फा प्लस बीटा ब्रैकेट दे के लगाएंगे क्योंकि माइनस है आगे। ओके, अब उसके बाद देखिए कि ये और यहाँ तक ये उसी तरह उतर जाएगा, ये जीरो भी घट खत्म हो गया। अब ये क्या हो जाएगा कि beta plus gamma minus minus का गुणा करेंगे इसमें भी और इसमें भी, तो क्या हो जाएगा, ये अल्फा भी माइनस में हो जाएगा, ये बीटा भी माइनस में हो जाएगा, ये प्लस में बीटा ये माइनस में बीटा, खत्म, बचेगा गामा माइनस अल्फा। सो यहाँ पे हमने उसी तरह उतार दिया, फिर उसके बाद अल्फा माइनस बीटा, फिर बीटा माइनस गामा, उसके बाद गामा माइनस अल्फा। तो यही एक्चुअल में थोड़ा सा इसको अच्छी तरह से कर देंगे तो यहाँ ये वाला जो था ये लास्ट में था और अल्फा माइनस बीटा जो था ये वाला यहाँ पे था, ठीक, फिर बीटा माइनस गामा था, तो ये हमारा मतलब इसको सरिया लीजिएगा तो हो जाएगा हमारा, ठीक ना। तो ये आ गया हमारा आर एच एस। सो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह कंप्लीट। अब चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देख, तो चलिए क्वेश्चन नंबर अब बारह करते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर बारह कुछ इस प्रकार है कि इतना बराबर हमें सिद्ध करना है इतना, ठीक। जहाँ पी एक अचर है तो यहाँ पे लिख देंगे कि चूंकि सिद्ध करना है हमें इतना बराबर इतना, ओके। अब ध्यान दीजिए कि यहाँ पे सबसे पहले हम लोग एल एच एस ले लेंगे। सो हमने यहाँ पे एल एच एस ले लिया, तो एल एच एस मीन्स होता है लेफ्ट हैंड साइड और R H S means right hand side. तो एल एच एस लेने के बाद उसके बाद अब देखिए यहाँ पे क्या किया जाएगा कि आपको ध्यान होगा हमने इसका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट बता रखा है कि किसी भी पंक्ति, किसी भी जो स्तंभ में है अगर प्लस व्लस रहता है तो उस, मतलब कि उसको अलग किया जा सकता है, ठीक, दो Determinant में उसका मान वही आएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हमने उसी तरह लिख दिया, ये वाला भी उसी तरह लिख दिया, और यहाँ पर भी देखिए कि यही वाला पार्ट हमने यहाँ पे भी लिखा और ये वाला दूसरा कॉलम यहाँ पे लिखा। अब यहाँ पे प्लस लगा के लिखा गया है, ध्यान दीजिए कि यहाँ पर क्या है हमारा कि प्लस लिखा हुआ है बीच में one plus P X Q, फिर one plus P Y Q, one plus P Z Q. यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना होगा आपको, अगर आप बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ लिए होंगे तो ये तो समझ में आएगा। तो ध्यान दीजिए कि ये, ये और ये हम एक में लिख लेंगे, यानी कि दिखाई दे रहा है आपको, यानी कि ये दो कॉलम और इसमें ये वाला वन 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 ये हमने लिख लिया। फिर उसके बाद देखिए तीनों में प्लस है, है ना, तीनों अवयव में, तो हमने ये प्लस के बदले में यहाँ पे प्लस लिख लिया। उसके बाद ये दोनों फिर कॉलम उसी तरह उतारेंगे, ओके। और फिर यहाँ पे देखिए कि इधर क्या है हमारा P X Q, P Y Q, फिर पी जेड क्यू, ये हमने उतार लिया। तो आपको ध्यान में रखना है कि अगर Determinant में इस तरह कोई भी कॉलम अगर प्लस में दिया रहेगा तो उसे हम लोग क्या करेंगे, दो Determinant में उसको तोड़ सकते हैं और मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, ठीक है। तो इसे हल करने के लिए, सिद्ध करने के लिए हमें चूंकि यहाँ पे सिद्ध करना है one plus P X Y Z, ठीक, इसलिए हमने इस तरह तोड़ा। अब उसके बाद अभी ध्यान दीजिएगा कि देखा जाए यहाँ पर तो दूसरे Determinant में यानी दूसरे सारणिक में पहले पंक्ति से यक्स, यक्स और यक्स कॉमन है, तो हम लोग यक्स कॉमन कर सकते हैं। आपका आंसर होगा कि सर क्वेश्चन होगा कि यक्स स्क्वायर क्यों नहीं कॉमन किया जा सकता है, तो यक्स स्क्वायर देखिए यहाँ पे है लेकिन यहाँ पे नहीं है। यक्स कॉमन किया जा सकता है क्योंकि सभी में है, है ना। तो आर वन से हमने यक्स कॉमन किया, are to से वाई और आर थ्री से हमने जेड कॉमन किया। तो यहाँ पे लिखेंगे कि दूसरे सारणिक में आर वन, are to तथा आर थ्री से यक्स, वाई तथा जेड कॉमन करने पर। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। तो ये वाला जो है ना, ये वाला Determinant उसी तरह उतार देंगे। उसके बाद इसमें से यक्स वाई जेड कॉमन कर लेंगे। सो कॉमन करेंगे तो इस तरह आएगा, ये बीच में प्लस है तो प्लस हमने लिख दिया, कॉमन कर दिया तो इस प्रकार आएगा। अब थोड़ा सा यहाँ पे देखा जाए कि सी थ्री पे क्या है, तो सी थ्री पे पी कॉमन है तो पी भी बाहर निकाल दीजिए, तो लिखेंगे सी थ्री से पी कॉमन करने पर, जो कि इस तरह हमने लिख दिया है। पुनः दूसरे सारणिक में सी थ्री से पी कॉमन करने पर, तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार मिल जाएगा कि सी थ्री से हमने पी कॉमन किया तो पी बाहर निकल जाएगा, यानी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। और बाकी ये वाला उसी तरह प्लस है तो प्लस, अब यहाँ पे एक्स वाई जेड था तो यहाँ से पी कॉमन किया तो पी एक्स वाई जेड, उसके बाद यहाँ पर ये उसी तरह उतर जाएगा, यहाँ से केवल पी हट जाएगा, ठीक, क्योंकि ये तो कॉमन कर लिया हम सी थ्री से, यानी तीसरे कॉलम से। तो अब क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे जो ये पहले कॉलम में अवयव है, यहाँ पे ये दूसरे कॉलम में है, यहाँ पे जो दूसरे कॉलम में है वो यहाँ पे तीसरे कॉलम में है, यहाँ पे जो तीसरे कॉलम में है वो पहला कॉलम में है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसमें कॉलम का चेंजिंग कर देते हैं। तो यहाँ पर इसी का जैसा यहाँ पे भी आ जाएगा। फिर जब दोनों के Determinant में एक ही हो जाएगा तो हम Determinant, दोनों Determinant में से एक दोनों Determinant को कॉमन कर लेंगे, तो यहाँ पे बचेगा वन और यहाँ पे बचेगा plus P X Y Z, जो कि हमें सिद्ध करना ही है, है ना। One plus P X Y Z लाना ही है ब्रैकेट में, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में ही, तो आपको समझ में आ रहा होगा। सो हमने लिखा यहाँ पर कि देखिए पहले क्या करना है कि वन वन लाना है पहले कॉलम पे, तो हम लिखेंगे कि सी वन यानी पहला कॉलम को तीसरे कॉलम से चेंज करने पर। ध्यान दीजिएगा कि अगर एक बार चेंज करेंगे ना किसी एक प, दो गो पंक्ति को अगर चेंज करते हैं तो एक बार माइनस आता है, या दो गो स्तंभ को चेंज करेंगे तब पर भी माइनस आएगा, एक माइनस बाहर, ठीक। यानी जो Determinant का वैल्यू होता है उसका चिन्ह बदल जाता है, मान उतना ही होता है। तो हमने क्या किया कि C one convert to C three, उसके बाद फिर क्या करेंगे कि जब ये यहाँ पे आ जाएगा, लेकिन एक्स वाई जेड तो यहाँ पे नहीं आना चाहिए, आएगा तो यहाँ पे, तो ठीक है। यहाँ पर करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि C two interchange to C three, यानी कि दूसरे कॉलम को फिर तीसरे कॉलम से बदल देंगे। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, C one convert to C three तथा C two convert to C three का प्रयोग करने पर, तो कुछ इस प्रकार मिल जाएगा हमारा, तो इस प्रकार मिलेगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जब दो बार मैंने चेंज किया ना तो यहाँ पे माइनस का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। तो माइनस का स्क्वायर हो जाएगा तो प्लस में ही बदल जाएगा। अब देखिए कि ये वाला और ये वाला दोनों एक ही जैसा हो गया है, तो हम क्या करेंगे कि दोनों में से ये Determinant कॉमन कर लेंगे। तो यहाँ से जब कॉमन करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, केवल वन, तो ये वन लिख दिया हमने। फिर यहाँ से भी निकाल लिया है हम, तो यहाँ पे क्या बचेगा, केवल पी एक्स वाई जेड, तो यहाँ पे लिख दिया हमने plus P X Y Z. अब ध्यान दीजिए कि अब हम लोग क्या करते हैं कि इसको जीरो करने के फेरा में लगते हैं ना, आर वन के इसको अगर हम लोगों को तोड़ना है, एक्सपेंड करना है, तो अगर इसे जीरो दोनों को कर लेते हैं तो आसानी हो जाता है, है ना, तोड़ने में। तो हम लोग लिखेंगे कि आर वन पे काम करेंगे, यानी पहले पंक्ति पर, और दूसरे पंक्ति को आर वन में से घटाएंगे, यानी पहले पंक्ति से दूसरे पंक्ति को, फिर दूसरे पंक्ति से तीसरे पंक्ति को घटाएंगे। तो यहाँ पे हमने वही लिख दिया है कि आर वन पे काम करेंगे R one minus R two तथा are to पर काम करेंगे R two minus R three का प्रयोग करने पर। तो यहाँ पर हमने लिख दिया। ध्यान दीजिए कि वन में से वन घटेगा तो यहाँ पे जीरो आएगा, यक्स में से वाई घटेगा तो यक्स माइनस वाई हो जाएगा, सो यहाँ पे लिख दिया हमने। फिर x square minus y square हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ वन में से ये वन घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, वाई में से जेड घटाएंगे तो वाई माइनस जेड, फिर वाई स्क्वायर में से जेड स्क्वायर घटाएंगे तो y square minus z square, तीसरा जो पंक्ति है उसी तरह उतर जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए थोड़ा सा कि आर वन तथा are to से, यानी ये पहले पंक्ति तथा दूसरे पंक्ति से x माइनस वाई और यहाँ से y माइनस जेड कॉमन करने पर, तो यहाँ पे लिख देंगे कि आर वन तथा are to यानी पहले पंक्ति दूसरे पंक्ति से x माइनस वाई और y माइनस जेड कॉमन करने पर, तो हमने कॉमन कर लिया तो कुछ इस प्रकार मिल जाएगा। ये x one plus x p x y z को हमने लिख दिया यहाँ पर, और यहाँ से हमने पहले पंक्ति से x माइनस वाई कॉमन किया, फिर दूसरे पंक्ति से वाई माइनस जेड, तो यहाँ पे बच जाएगा जीरो, यहाँ पे वन, यहाँ पे एक्स प्लस वाई, ये तो आप जान ही रहे हैं, ये भी a square minus b square पे है तो ए प्लस बी बच जाता है, तो यहाँ पे क्या बचेगा एक्स प्लस वाई। उसी प्रकार यहाँ पे बचेगा जीरो, जीरो बचा है, यहाँ पे वन बच जाएगा जो कि यहाँ पे लिख दिया गया है, यहाँ पे वाई प्लस जेड, और तीसरा जो पंक्ति हमारा उसी तरह उतर जाएगा। अब हम लोग लिखेंगे कि देखिए जीरो की संख्या किसमें है अधिकतम, तो ये है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग कि सी वन के सापेक्ष विस्तार करने पर, तो सी वन के सापेक्ष यानी कि पहले स्तंभ के अनुसार। अब देखिए कि ये और यहाँ तक उतर जाएगा उसी तरह। अब जीरो लीजिएगा तो जीरो तो जीरो ही हो जाएगा, फिर माइनस ये जीरो तो उसी तरह जीरो, फिर प्लस वन लेंगे तो वन हमने लिख दिया। जब वन लेंगे ना तो ये और ये छोड़ देंगे, बचेगा वन का वाई प्लस जेड में गुणा करेंगे तो वाई प्लस जेड, फिर माइनस वन का एक्स प्लस वाई में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ब्रैकेट देके एक्स प्लस वाई ही हो जाएगा, है ना, वन में गुणा करते हैं तो। उसके बाद ध्यान दीजिए कि यहाँ से यहाँ तक उसी तरह उतार देंगे हम लोग। उसके बाद ये जीरो माइनस जीरो ये खत्म हो जाएगा कहानी इसका, वन का इसमें होगा गुणा तो इतना ही होगा। अब देखिए कि ये वाई प्लस जेड हमने लिख दिया, फिर इस माइनस का गुणा करेंगे इस प्लस एक्स में तो क्या हो जाएगा माइनस एक्स, यहाँ पे ये भी माइनस वाई हो जाएगा, वाई से वाई कट गया, क्या बचा हमारा जेड माइनस एक्स, सो हमने यहाँ पे लिख डाला। तो ये हमारा क्या हो जाएगा आर एच एस, तो हम लोग लिख देंगे कि so R H S is equal to R H S proved. अब ध्यान दीजिए कि हमारा ये क्वेश्चन नंबर बारह तक रहने देते हैं, ठीक है। आगे वाले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह से स्टार्ट करेंगे। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर एक वीडियो हमने डाल रखा अपने प्लेलिस्ट में और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर है उसमें, ठीक है। प्रत्येक का सोल्यूशन कराया गया है, प्रत्येक एनसीईआरटी वाले का। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे, धन्यवाद।
यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें और शेयर भी अपने दोस्तों में ज़रूर करें। धन्यवाद।